नमस्कार दोस्तों, मेरे इस चैनल में आप सबका स्वागत है। आज की इस वीडियो पर हम नई Delhi katra expressway के इन्फॉर्मेशन के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप चैनल पे नए हैं तो हाँ तो दोस्तों, Preneet Kaur जो कि पटियाला के आपका राज्यसभा सदस्य है, उन्होंने Nitin Gadkari को लेटर लिखा और साथ ही ये बोला है कि इस expressway में कहीं कहीं पर स्लिपवे और interchange होना ज़रूरी है, क्योंकि हम जैसा कि जानते हैं कि पंजाब हरियाणा में कई हिस्टोरिकल प्लेस है, साथ ही पंजाब में बहुत सारे गुरुद्वारा हैं। तो ज़रूरी ये है कि उस expressway से इन विलेज या इन सिटियों को जोड़ना, ताकि दिल्ली से कटरा अगर कोई जा रहा है तो यहाँ भी होते हुए वो जा सके। क्योंकि हम जैसा कि जानते हैं कि expressway एक एक्सेस कंट्रोल highway होता है, प्रॉपरली एग्जिट एंट्री करके ही आप उसमें प्रवेश कर सकते हैं। आप मेरा जो वीडियो है मैंने बनाया है कि expressway किस टाइप का होता है, आप क्लिक कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे रहा हूँ। साथ ही उन्होंने ये बोला है, Preneet Kaur जी ने ये बोला है कि आपका इसमें interchange होना ज़रूरी है। इन्होंने ये प्रपोज दिया था, ये बताया है कि आपका जो शुतराना है, पटियाला में शुतराना है, वहाँ पर interchange होना ज़रूरी है, जो कि है संगरूर, आपका पातरन और खनेरी वाले पैच में। तो इस तरीके से interchange होने से जो आपके हिस्टोरिकल प्लेस हैं उसको ईजिली एक्सेस हो पाएगा। उसी तरीके से बहुत सारी जगहों पर स्लिप वे का भी उन्होंने प्रपोज दिया है कि वहाँ पर आपका स्लिप वे होना ज़रूरी है, ताकि जो दिल्ली से कटरा जा रहे हैं तो वो दूसरे जगह भी, अगर दूसरे विलेज या दूसरे हिस्टोरिकल प्लेस जाना है या फिर गुरुद्वारा जाना है तो वो ईजिली जा सके। अब हम इसी वीडियो पर बात करेंगे कि interchange और स्लिपवे क्या होता है। देखिए, interchange इस तरीके से दो highway अगर क्रॉस कर रहे हैं, दो बड़े highway एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं, तो इस तरीके से अरेंज किया जाता है कि कोई भी आपका कॉन्फ्लिक्ट मतलब बाधा वाला पॉइंट ना मिले। मतलब प्रॉपरली अगर आप interchange में चले होंगे तो उसमें समझ में आता है कि अगर लेफ्ट साइड मुड़ना है तो प्रॉपरली उसको फॉलो कर दिए, अगर समझ लीजिए लेफ्ट से राइट जाना है तो प्रॉपरली एक लंबा डिस्टेंस घूम के आपको नीचे उतरना पड़ता है। एक फ़ायदा ये रहता है interchange में कि टाइम नहीं आपका बर्बाद होता और साथ ही आप जल्दी बिना किसी सिग्नल का आप रुके आप उस रोड को क्रॉस कर लेते हैं। जैसा कि मेरा जो अनुभव रहा है वो रहा है आपका ग्रेट ईस्टर्न highway और आपका एन एच फोर्टी फोर का, जो कि नागपुर में है, वो दोनों highway एक दूसरे को क्रॉस करते हैं तो एक प्रॉपरली क्लोवर लीफ interchange से करते हैं, जैसा कि आप इमेज पर भी देख पा रहे हैं। एक तरह का बहुत बड़ा एक समझ लीजिए रोड का नेटवर्क होता है। हालांकि इसमें ब्रिज नहीं रहता, लेकिन एक बहुत बड़ा एरिया की रिक्वायरमेंट होती है और जो ट्रैफिक होता है वो बहुत सुगम तरीके से होता है। कोई भी expressway हो गया, जैसे कि नई दिल्ली कटरा या नई दिल्ली अमृतसर expressway, तो यहाँ पर अगर कोई नेशनल highway उस expressway को क्रॉस कर रहा है तो वहाँ पर आपका क्लोवर लीफ interchange जो कि एक पत्ती की तरह दिखता है वो ज़रूर प्रोवाइड किया जाएगा। तो इसी तरीके से Preneet Kaur जी ने यही चीज़ बोला कि ये interchange आपका सेलेक्टेड जगह पर होना चाहिए। साथ ही स्लिप वे कि वहाँ से आपका लेफ्ट साइड रोड निकल जाए किसी और विलेज या किसी और धार्मिक स्थान को कनेक्ट करते हुए। तो ये होता है दोस्तों स्लिप वे और interchange. हालांकि interchange और स्लिप वे का जो डिज़ाइन होता है बेसिकली ये डिपेंड करता है कि ट्रैफिक डेंसिटी कितनी है उस पर्टिकुलर highway पे। I hope दोस्तों ये छोटी सी जानकारी आपको जरूर अच्छी लगी होगी। अगेन मैं बोल रहा हूँ, चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you very much.